Hello and welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? मैं हूँ स्वाति और स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। आज की वीडियो का टॉपिक है इनपुट डिवाइसेस, जो कि कंप्यूटर पेरिफेरल का सब पार्ट है। हमने कंप्यूटर में इनपुट डिवाइसेस ऑलरेडी स्टार्ट कर दिए थे, जो कि आपका पहला डिवाइस था keyboard. अब हम इसमें आगे के डिवाइसेस देखेंगे। ऑल राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। तो सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, ये जो इनपुट डिवाइसेस हैं इनका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। स्क्रीनशॉट क्यों लेना है आपको? बिकॉज आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा कि MICR ये इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस। तो आपको पता होना चाहिए कि इनपुट है या आउटपुट है, और वो कब पता चलेगा? जब हमें सारे के सारे इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस के बारे में पता होगा। ऑल राइट, तो keyboard हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आई होप आपने पुरानी वीडियोस मेरी देखी होंगी जिसमें मैंने आपको keyboard में मॉडिफायर कीज़, ठीक है, ये सारी कीज़ कराई थी, और डिफरेंट डिफरेंट कीज़ जैसे टॉगल कीज़, और भी मैंने आपको अल्फ़ा न्यूमेरिक कीज़ और ये सब के बारे में बताया था। तो आई होप आपने ये सब जो keyboard वाली वीडियो है वो देखी होगी। देन हमारे इनपुट डिवाइसेस और कौन-कौन से हैं, जैसे कि mouse, joystick, track ball, scanner, bar code reader, magnetic ink character recognition, optical character recognition, optical mark recognition, digitizer, touch screen, microphone, web camera and light pen. यहाँ से आपको क्या क्वेश्चन बन सकता है कि MICR की फुल फॉर्म बताओ। सो MICR की फुल फॉर्म में आपको चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे, जिसमें से एक ऑप्शन ये भी होगा, तो आपको करेक्ट ऑप्शन टिक करना होगा। तो इसमें MICR की फुल फॉर्म है आपकी magnetic ink character recognition. Then OCR की फुल फॉर्म है optical character recognition. OMR की फुल फॉर्म है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। आगे चलते हैं और पढ़ते हैं अपने इनपुट डिवाइसेस के बारे में। सबसे पहला डिवाइस है हमारा mouse. Mouse को हम पॉइंटिंग या फिर कर्सर कंट्रोल डिवाइस भी बोलते हैं। ऑल राइट, अब जैसे ही मेरा कर्सर है, आपको दिख रहा होगा रेड कलर का, मैं इसको इधर भी मूव कर रही हूँ, इधर भी मूव कर रही हूँ। ये किसकी हेल्प से कर रही हूँ मैं? ये होता है mouse की हेल्प से, ठीक है। ये mouse क्या करता है, कर्सर को कंट्रोल करता है, तो कर इसलिए इसको कर्सर कंट्रोलिंग डिवाइस भी हम बोलते हैं। अगर आपसे पेपर में पूछा जाए कि what is cursor controlling device, उसमें आपका mouse हो, keyboard हो, वैसे कर्सर को आप keyboard से भी कंट्रोल कर सकते हो, आई डोंट थिंक ये क्वेश्चन बनेगा। सो, इसमें से आपको ये क्वेश्चन बन सकता है कि पॉइंटिंग डिवाइस है या नहीं mouse, तो आपको याद रखना है कि it is a pointing device, ठीक है। Mouse दिखता कैसे है ये देख लेते हैं।
तो ये है आपका mouse. ये जो पीछे राउंड बॉल है ये क्या करती है, ये आपकी मूवमेंट को सेंस करती है, mouse की मूवमेंट को, ताकि और क्या करती है, मूवमेंट को सेंस करके ये जो सिग्नल्स हैं वो आपके सीपीयू में दे देती है, ठीक है। उससे क्या होता है, अगर आपका लेफ़्ट मूव कर रहा है, ठीक है, तो लेफ़्ट मूव कर जाएगा कर्सर। अगर आप इसको मूवमेंट को राइट मूवमेंट दे रहे हो, राइट में आप इसको मूव करा रहे हो, तो कर्सर राइट में मूव कर जाएगा। सो ये मूवमेंट सेंसिंग बॉल है जो पीछे लगी होती है। ऑल राइट, ये है आपकी लेफ़्ट साइड mouse की, ये राइट साइड, और बीच में है आपके एक बॉल, एक बॉल जिसको आप क्या करते हो, मूव करते हो अपवर्ड्स टू डाउनवर्ड्स या डाउनवर्ड्स टू अपवर्ड्स। उससे क्या होता है, अगर ऊपर से नीचे मूव करोगे तो कर्सर ऊपर से नीचे आ जाएगा, नीचे से ऊपर अगर आप इसको मूव करते हो अपने हाथों से तो कर्सर नीचे से ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो mouse के बारे में पढ़ लेते हैं आप थोड़ा सा। राउंड बॉल जो बेस में होती है, जो ये mouse है आपका बना हुआ, तो ये है आपकी लेफ़्ट साइड, ये राइट साइड ऑफ mouse, और कई जगह पे बीच में एक क्या दी होती है, एक स्क्रॉल करने के लिए एक बॉल भी दी होती है। तो उसका क्या काम होता है अभी डिस्कस कर लेते हैं। जो लेफ़्ट साइड है आपकी, ये बेसिकली अगर आपने डबल क्लिक करा तो किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करने के लिए, किसी भी चीज़ को ओपन करने के लिए, किसी फाइल को, किसी फोल्डर को, तो हम राइट सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, लेफ़्ट सिलेक्ट करते हैं, लेफ़्ट को प्रेस करते हैं। ऑल राइट, अगर हमें कोई भी चीज़ को हम राइट क्लिक करते हैं तो उसकी प्रॉपर्टीज़, उसकी और भी चीज़ें, उसकी डिटेल्स अलग-अलग, जैसे न्यू फोल्डर, अगर आपने डेस्कटॉप पे क्लिक कराई है राइट बटन, ठीक है, mouse का, तो folder, new, open, open with, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। तो वो एक मेन्यू बार ओपन कर देगा, ठीक है। राइट क्लिक करने से क्या होता है, एक मेन्यू बार ओपन हो जाता है आपके पास, जिसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेफ़्ट क्लिक जब आप करते हो तो या तो उसमें ऑप्शन में क्या होता है, या तो सिलेक्ट करते हो आप किसी चीज़ को, या फिर आपको कोई चीज़ ओपन करनी है, या फिर आपको कोई चीज़ सिलेक्ट करके कॉपी पेस्ट करनी है, तो आप क्या करते हो, लेफ़्ट से करते हो, ठीक है। अब आपकी जो बॉल है, अगर आपको ऊपर से नीचे मूव कर रहे हो तो पॉइंटर भी आपको ऊपर से नीचे मूव कर जाएगा। बॉल को आप अपने फिंगर से नीचे से ऊपर मूव करते हो तो पॉइंटर नीचे से ऊपर मूव कर जाएगा। तो बेसिकली ये पॉइंटर की मूवमेंट को, कर्सर की मूवमेंट को कंट्रोल करने के काम आती है आपकी बॉल, ठीक है। अब क्या होता है कि जो राउंड बॉल होती है तो वो क्या करती है, आपके सेंस करती है मूवमेंट के mouse को, और कॉरेस्पॉन्डिंग सिग्नल जो है वो सीपीयू को भेजती है when mouse buttons are pressed. जैसे ही आपने mouse का कोई बटन प्रेस किया, मान लो लेफ़्ट बटन आपने प्रेस किया, तो जो बॉल होगी नीचे उसको पता चल जाएगा, वो सेंस कर लेगी कि लेफ़्ट जो बटन है वो प्रेस हुआ है, वो तुरंत क्या करेगी, वो सिग्नल जो है आपके सीपीयू में पहुंचा देगी और सीपीयू को कहेगी अब आप इसको प्रोसेस करो। सिग्नल जो जो सिग्नल जाएगा कॉरेस्पॉन्डिंग सिग्नल सीपीयू प्रोसेस करेगा और क्या करेगा, जो भी चीज़, जैसे कि आपने लेफ़्ट, उसने बताया कि लेफ़्ट बटन प्रेस हुआ है तो सीपीयू देखेगा कि लेफ़्ट बटन प्रेस हुआ है तो वो क्या करेगा, सिलेक्ट कर देगा उस चीज़ को। अगर उस देखेगा कि डबल क्लिक हुआ है तो कोई चीज़ को ओपन करा देगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या काम करती है राउंड बॉल, आपको समझ में आ गया होगा। mouse के तीन बटन्स होते हैं या फिर दो, लेफ़्ट राइट, ये तो दो होते ही होते हैं, लेकिन मिडल ऑप्शनल है, होता भी है और नहीं भी होता कईयों में। ऑल राइट, then mouse का आपसे पूछा जा सकता है कि ये किसने डेवलप किया था। इट वॉज डेवलप्ड बाय, तो ये आपको पता होना चाहिए, it was developed by Douglas Engelbart. और कब डेवलप हुआ था? 1960s, अर्ली 1960s में, ठीक है। इसको पॉइंटिंग डिवाइस भी हम बोलते हैं, बिकॉज पॉइंटिंग डिवाइस किस लिए? Because it is use to give instructions, जैसे कि select, move, scroll, open, close, copy paste, ये सारी इंफॉर्मेशन उसको देता है, तो इसलिए हम पॉइंटिंग डिवाइस भी इसको बोल सकते हैं। देन आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि mouse की फुल फॉर्म बताओ। तो full form of mouse is manually operated utility for selecting equipment, ठीक है, manually operated utility for selecting equipment. दो तरीके के mouse हमारे पास होते हैं, कौन कौन से अगर आपसे पूछें, एक तो वायर्ड mouse और एक wireless mouse. Wired and other one is wireless. अब जो वायर्ड, अब आप जब भी गूगल को सर्च करोगे, ठीक है, तो उसमें आपको निकल के आएगा optical mouse, gaming mouse, mechanical, track ball, touch pad, three D. तो वो भी ये वायर्ड और वायरलेस के सब टाइप्स हैं, ठीक है। तो ये है सारा कुछ mouse के बारे में। देखिए मैं आपको बता दूँ कि मुझे सिलेबस कंप्लीट कराना है और जो भी मेरे को सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट लगता है वो मैं डिस्कस कर लेती हूँ यहाँ पर आपके साथ, ठीक है। प्लस मैं लेक्चर्स बनाती हूँ तो मेरे को ब्रीफ में भी देना होता है, आपको हर चीज़ का इंट्रोडक्शन भी देना पड़ता है और ब्रीफ में। अदरवाइज़ mouse को अगर हम एक्सप्लेन करना चाहें तो mouse तो बहुत बड़ा टॉपिक हो जाएगा। इसी तरीके से जितने भी इनपुट डिवाइसेस हैं, चाहे जॉयस्टिक हो, scanner हो, ये बहुत ही बड़े टॉपिक्स हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमें इतना डीप में नहीं जाना, इतना डिटेल में नहीं जाना, हमें सिर्फ बेसिक इसका पढ़ना है, तो वो आपको पता होना चाहिए। अब मैं क्या करूँगी, एक बार आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद में mouse के ऊपर, जॉयस्टिक के ऊपर, scanner, जितने भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं, एक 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 टर्म उठाऊँगी मैं। जैसे mouse उठा लिया, जॉयस्टिक उठा लिया, उसके ऊपर पर्टिकुलरली वीडियो बनाई जाएगी। ऑल राइट, तो चलिए अब पढ़ते हैं जॉयस्टिक के बारे में कि ये जॉयस्टिक क्या है। जॉयस्टिक एक पॉइंटिंग डिवाइस है जो कि क्या करती है, कर्सर के पोजीशन को मॉनिटर के स्क्रीन पे क्या करेगी, कंट्रोल करेगी। Use to move cursor position और मॉनिटर स्क्रीन, मतलब कर्सर की पोजीशन को मूव कराने में जॉयस्टिक जो है वो काम आती है। कंप्यूटर पे जैसे ये देख सकते हैं, ये बच्चा वीडियो गेम खेल रहा है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, ये वीडियो गेम खेल रहा है। अब आप देखेंगे कि जैसे ही ये बटन को प्रेस कर रहा है, जैसे ही अपनी जॉयस्टिक को, ये अपनी जॉयस्टिक को अगर लेफ़्ट घुमा रहा है तो ये लेफ़्ट घूम जा रहा है, ये अपनी जॉयस्टिक को राइट घुमा रहा है तो क्या हो रहा है कि ये राइट घूम जा रहा है, ठीक है। इसी तरीके से जॉयस्टिक जो है वो कर्सर की पोजीशन को भी मूव कराने में काम आती है, या तो कर्सर इधर मूव, मूव हो जाएगा या कर्सर इधर मूव हो जाएगा। जॉयस्टिक जो है वो इस तरीके से बनी होती है आपकी, ये है आपकी joystick. This is known as your stick, ये है आपकी button, this is your button and this is base. Base का काम क्या होता है, बेस जो है वो प्रोवाइड करता है स्टेबिलिटी जॉयस्टिक को, ठीक है। Then we have stick, stick direction करता है और बटन ऑब्वियसली सिलेक्ट करने के काम आता है। तो जॉयस्टिक एक कंट्रोलिंग डिवाइस है, ठीक है, जो कि गेम को कंट्रोल करने में काम आती है। अब आप यहाँ देख सकते हैं ये बच्चा गेम खेल रहा है, तो आगे जो भी प्लेयर है ये उसके मूवमेंट को कंट्रोल करता है अपनी जॉयस्टिक से। जहाँ भी ये अपनी जॉयस्टिक को मूव करेगा उस प्लेयर की पोजीशन वहाँ वहाँ मूव हो जाएगी। जॉयस्टिक को आगे लेके जाएगा तो प्लेयर आगे मूव करेगा, जॉयस्टिक को पीछे ले आएगा तो प्लेयर पीछे आ जाएगा। तो ये होती है जॉयस्टिक, ठीक है। इसका काम होता है बेसिकली इसमें। दूसरा काम इसका कहाँ पर पड़ जाता है आपका, दूसरा ये यूज़ होती है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइंस में, ठीक है। कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन क्या होते हैं, जैसे कि जो कंप्यूटर में हम ड्राइंग्स वगैरह बनाते हैं, मशीन की डिज़ाइनिंग वगैरह होती है, तो that is your C A D, तो उसमें भी जॉयस्टिक की हेल्प काम आती है, ठीक है। आ, ये जो पर्सन होते हैं जिनको मूवमेंट डिसेबिलिटी है, कोई भी मूवमेंट डिसेबिलिटी है, तो उनके लिए भी ये काम आती है as an input device for people.
who have movement disabilities. वो सिंपल क्या कर सकते हैं, अपने जॉयस्टिक को इधर मूव करा तो इधर इधर मूव कर गया कोई भी चीज़, जॉयस्टिक को इधर मूव करा, इधर मूव कर गया। आपने कई बार देखा होगा कि व्हील चेयर्स पे लोग जो बैठे होते हैं उनके यहाँ बटन होता है, बटन के अलावा जॉयस्टिक भी होती है। तो अगर वो अपने जॉयस्टिक को इधर मूव करा देते हैं तो व्हील चेयर इस साइड मूव हो जाती है, जॉयस्टिक को इधर करवाया तो इधर हो जाता है, ठीक है। तो मूवमेंट डिसेबिलिटी जिनको होती है वो भी जॉयस्टिक उनके लिए भी हेल्पफुल होती है। प्लस ये एरोप्लेन्स में भी यूज़ होती है आपकी जॉयस्टिक। जैसे आपने देखा होगा कि प्लेन की मूवमेंट के लिए एक तो आपका हैंडल होता है जिससे वो मूव करते हैं, लेकिन जॉयस्टिक भी जो है वो हेल्प करती है क्या मूवमेंट में प्लेन की। Then we have track ball. Track ball जो है मोस्टली नोटबुक्स में और लैपटॉप्स में यूज़ होती है। अब ये एक बॉल है जो कि हाफ इंसर्टेड होती है आपकी, जिस पे आप अगर फिंगर मूव करवाते हो ना अपनी, तो क्या होता है पॉइंटर स्क्रीन पे मूव करने लग जाता है। ये आपकी स्क्रीन है, यहाँ पर पॉइंटर है, आपने फिंगर से इसको टच किया और मूव करवाया तो पॉइंटर जो है वो भी मूव करेगा। अब हम देखते हैं ट्रैक बॉल कैसे दिखती है। तो this is your track ball. ये देखिए, ये ऐसे मूवमेंट करा रहा है। तो मान लीजिए आपने देखा कि ये मूव करवा रहा है इसको राइट की तरफ, ठीक है। तो जो आपका कर्सर है वो भी राइट की तरफ मूव करेगा आपके मॉनिटर स्क्रीन पे। तो this is the work of your track ball. आगे चलते हैं scanner. Scanner सभी को पता है कि क्या होता है। अ, ये एक डिवाइस है जो ऑप्टिकली स्कैन करता है इमेज को, प्रिंटेड टेक्स्ट को, हैंड राइटिंग को या फिर किसी ऑब्जेक्ट को, और कन्वर्ट कर देता है उसको डिजिटल इमेज में, ठीक है। तो ये है आपका scanner. यहाँ पर ये जो ग्लास की प्लेट आपकी दिख रही है, ये यहाँ पर आप अपना पेज या फिर कोई डॉक्यूमेंट, कोई प्रिंटेड टेक्स्ट या कोई इमेज, या फिर आप चाहते हो कि कोई ऑब्जेक्ट ही क्यों ना हो, जैसे आपको अपने हाथ को स्कैन कराना है, आप अपना हाथ इस पर रख दोगे तो स्कैन होके आपका सारा का सारा हाथ का जो पिक्चर है वो डेस्कटॉप पे या फिर कहीं भी सेव हो जाता है, ठीक है। अब ऐसे ही आप अगर इस पर अपना कोई कागज़ रख दोगे, कोई डॉक्यूमेंट रख दोगे, तो वो स्कैन होके आपके कंप्यूटर में आ जाएगा। So this is the work of your scanner. जो कंप्यूटर, जो scanner आप ऑफिसेज में यूज़ करते हो वो डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशंस के होते हैं। जैसे कि एक तो हो गया डेस्कटॉप फ्लैट बेड scanner, जो आप अपने ऑफिसेज में यूज़ करते हो, ठीक है। क्या क्या होता है, इसमें डॉक्यूमेंट को एक ग्लास की विंडो के ऊपर प्लेस करवाया जाता है फॉर स्कैनिंग। अब जैसे फ़ोटो स्टेट मशीन देखी होगी आपने, क्या होता है, फ़ोटो स्टेट वाले भैया ने आपके पेज को रखा, फ़ोटो स्टेट होके बाहर निकल गई सारी की सारी फाइल्स, ठीक है, सारे पेजेस। इसी तरीके से scanner भी होता है, वो क्या करता है, स्कैन कर लेता है आपकी इमेज को, और इस मान लो ये इमेज है आपकी इस तरीके से बनी हुई, ये एक कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड है आपका scanner. आपने एक पेज है, पेज है जिस पे इमेज बनी हुई है, वो यहाँ पर इसके ऊपर रख दिया scanner के ऊपर। ये क्या करेगा, इस इमेज को किसमें कन्वर्ट कर देगा आपका, बताइए, एक डिजिटल इमेज में, डिजिटल इमेज में कन्वर्ट कर देगा और यहाँ पर वो इमेज है हूबहू आपकी दिखने लग जाएगी आपको। Scanner डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे कि sheet feed, drum, microfilm, slide scanner. Sheet feed scanner same basic technology use करते हैं जो फ्लैट बेड scanner use करते हैं, बट जो थ्रोपुट होता है, ठीक है, वो बढ़ जाता है इसका, because expenses ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो क्वालिटी भी ज़्यादा बढ़ जाती है इसकी। तो ये हैं आपके sheet feed scanner. Then you have drum scanner, microfilm scanner, slide scanners. तो आपको पता होने चाहिए कि कितने टाइप के स्कैनर्स हैं। I don't know why I have written it again, but यहाँ देख सकते हो आप कि स्कैनर्स जो होते हैं वो काफ़ी टाइप्स के होते हैं। आपको एक पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि इसमें से कौन सा scanner नहीं है, तो उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सा scanner है, ताकि आप ऑप्शंस मार्क करके आ सकें एग्ज़ाम्स में। अब हम आगे आते हैं बारकोड रीडर। जैसे कि आप नेम से ही पहचान सकते हैं कि ये बार कोड को रीड करता है। अब कभी भी आप कोई दाल चावल चीनी खरीदने जाते हो मार्केट में, तो जो उसका पैकेट होता है उसके पीछे आपने गौर फरमाया होगा इस तरीके का कुछ रहता है, ऐसे ऐसे, है ना। तो आपके लिए तो ये सिंपल एक काली काली लाइंस होती हैं जो एक वाइट पेपर पे, वाइट बैकग्राउंड पे बनी होती हैं, बट एक्चुअल में इन लाइंस में जो आइटम है आपका जो परचेज़ किया होता है उसकी प्राइस, एक्सपायरी, उसकी मैन्युफैक्चरिंग, सारा का सारा डाटा स्टोर होता है। तो this is your bar code. और इसी को ये अब आपको ये तो पता नहीं चलेगा, अब आप लाइंस पढ़ के ये तो बता नहीं सकते कि भाई क्या प्राइस है इस आइटम का। तो जो भी इसमें इंफॉर्मेशन स्टोर होती है वो बार कोड रीडर रीड करता है और आपके कंप्यूटर में फैच करा देता है। तो अभी हम देखते हैं कि बारकोड रीडर दिखता कैसा है। तो जो लाइट सेंसर होता है बारकोड में, वो एक लाइट फेंकता है इसके ऊपर, ठीक है। लाइट सेंसर क्या करता है बारकोड में, रीडर में वो बारकोड रीड करता है और ऑप्टिकल इम्पल्स को इलेक्ट्रिकल इम्पल्स में कन्वर्ट करके जो डाटा होता है वो कंप्यूटर में स्टोर करा देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, this is your barcode reader and इसने लाइट फेंकी इस बारकोड के ऊपर, तो ये सारा स्कैन हो गया। तो ऑप्टिकल से किसमें कन्वर्ट हो गया आपका, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स में, और डाटा जो है वो कंप्यूटर में स्टोर हो गया। ऑल राइट, ये कनेक्ट होगा आपके कंप्यूटर के साथ, ये इस तरीके से कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड होता है। कभी भी आपने देखा होगा आप परचेजिंग करने जाते हो तो वो बारकोड रीडर से इस पीछे के कोड को रीड करते हैं और प्राइस आपका कंप्यूटर पे डिस्प्ले हो जाता है। तो वो इसी बारकोड रीडर की हेल्प से होता है आपका, ठीक है। सो बारकोड रीडर को हम और क्या बोलते हैं, बारकोड रीडर को हम प्राइस scanner या फिर पॉइंट ऑफ सेल scanner भी बोलते हैं। अ, ये हैंड हेल्ड भी हो सकता है, मतलब इसको हाथ में पकड़ के भी आप स्कैन कर सकते हो बारकोड को, या फिर ये स्टेशनरी इनपुट डिवाइस भी हो सकता है कि एक जगह स्टेशनरी है, जैसे कि इस तरीके से ये एक बारकोड रीडर है, स्टेशनरी है ये। यहाँ पर हम, हमें कोई आइटम है उसका प्राइस वगैरह चेक करवाना है, ये आइटम है, यहाँ पर उसका छोटा सा बारकोड होगा, ये उस लाइट से इसको स्कैन करेगा, स्कैन करके जिस भी कंप्यूटर के साथ ये अटैच्ड होता है उस कंप्यूटर में ये इंफॉर्मेशन दे देगा सारी की सारी, ठीक है। Then we have MICR, magnetic ink character recognition. ये बैंक्स वगैरह में यूज़ होता है MICR, ताकि ये जो MICR code है उसको रीड कर सके। MICR code होता क्या, कौन सा है, या फिर MICR line को रीड कर सके। अब MICR line जो होती है ये आपकी चेक में सबसे नीचे जो एक लाइन होती है इस तरीके की, वो होती है आपकी MICR line. ऑलराइट, तो इस MICR line का क्या मतलब होता है, पहला जो ये होता है ये होता है आपका चेक नंबर, दूसरा जो होता है this is your routing number, और तीसरा होता है आपका अकाउंट नंबर। ऑलराइट, तो magnetic ink character recognition code जो होता है, जिसको हम शॉर्ट में MICR code भी बोलते हैं, ये एक करेक्टर रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी है जो मेनली यूज़ होती है बैंकिंग इंडस्ट्री में टू स्ट्रीमलाइन द प्रोसेसिंग, ताकि जो प्रोसेसिंग है और चेक की क्लियरेंस है या फिर अदर डॉक्यूमेंट्स की क्लियरेंस के लिए यूज़ होती है। MICR एनकोडिंग, जिसको हम MICR line भी बोलते हैं, वो चेक के बीच बॉटम में होती है, जैसे कि मैंने अभी अभी आपको दिखाया था, चेक के बॉटम में होती है MICR line.
तो आ, या फिर कई वाउचर्स के बॉटम में होती है। तो इसमें क्या होता है, बैंक का कोड होता है, बैंक का अकाउंट नंबर होता है, चेक नंबर, चेक अमाउंट। तो ये यूजुअली ऐड होता है जब चेक पेमेंट के लिए प्रेजेंट करते हैं हम, ठीक है। और एक होता है कंट्रोल इंडिकेटर। तो ये क्या होता है, जो ये सारी की सारी डिटेल्स जो हैं वो MICR जो है आपकी चेक की डिटेल्स या फिर कोई भी वाउचर है उसकी डिटेल्स, किसी भी डॉक्यूमेंट की डिटेल्स कहाँ पर दे देता है, कंप्यूटर में फेच करा देता है। तो बैंक कोड और बैंक अकाउंट नंबर ये दोनों ही कंट्री स्पेसिफिक होते हैं, मतलब हर कंट्री का अलग-अलग होता है। Then we have optical character recognition. Optical character recognition क्या है ये? ये प्रिंटेड टेक्स्ट को मशीन एनकोडेड टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता है। जैसे कि अब आपने देखा कि ये आपका एक OCR है, ऑप्टिकल करेक्टर रीडर, ठीक है, OCR। तो मान लो आपको इतने सारे बंच ऑफ फाइल है, उसमें से चार पांच पेज ढूंढने हैं जहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन ढूंढनी है। अब आप ये तो है नहीं कि सारा का सारा ये सारे के सारे बंच ऑफ फाइल्स पढ़ने बैठोगे, नहीं, आप यूज़ करोगे OCR का। OCR क्या करेगा, जैसे ही आपने जिस भी पे, लाइन पे घुमाया उसको, तो वो लाइन आपकी कहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी, कंप्यूटर में, ठीक है। तो ये बेसिकली इसी तरीके से काम करता है, जैसे जिस जिस लाइन के ऊपर आपने उसको घुमाया, जिस पैराग्राफ के ऊपर, वो सारा पैराग्राफ आपका कहाँ पर आ जाता है, इस कंप्यूटर में आ जाता है। सो ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन या फिर OCR, ये एक इलेक्ट्रॉनिक या फिर मैकेनिकल कन्वर्ट करता है आपकी इमेज को या फिर हैंड रिटन या फिर प्रिंटेड टेक्स्ट को मशीन एनकोडेड टेक्स्ट में, ठीक है। चाहे किसी स्कैन डॉक्यूमेंट को लेके आओ आप, या फिर कोई फ़ोटो हो या कोई सीन की फ़ोटो हो, ठीक है, तो वो क्या करता है, उसको स्कैन करके कंप्यूटर में, स्कैन करके कहूँ या फिर स्कैन नहीं बोलेंगे हम, हूबहू कंप्यूटर में शो कर देता है जो भी आपका लिखा होता है। ऑल राइट, ये है आपका डिजिटाइज़र। डिजिटाइज़र क्या काम करता है आपका, लिखने में, पॉइंट करने में, इस सब में काम आता है, या फिर किसी ड्राइंग को बनाने में। So this is your digitizer, digitizer pen. All right, then we have touch screen. Touch screen आप सभी को पता है, आप मोबाइल्स यूज़ करते हो टच स्क्रीन में, तो आप क्या करोगे, हैंड से टच करोगे उसको और क्या होगा, टच होके हैंड से वो चीज़ ओपन हो जाएगी, क्लोज हो जाएगी, सारे के सारे आप फंक्शंस परफॉर्म करते हो हैंड से, तो that is your touch screen. Microphone क्या करता है आपका, ट्रांसलेट करता है sound vibration in air into electronic signals में। वेब कैमरा आपको पता है जब आप चैटिंग करते हो तो क्या होता है, जो वो आपकी इमेज को कैप्चर कर लेता है और आपकी इमेज को स्टोर कर देता है डिजिटल फॉर्म में इनटू द कंप्यूटर, ताकि सामने वाला भी आपके उस डिजिटल फॉर्म को देख पाता है। ठीक है, तो क्या करता है ये basically captures and store images in digital form. Light pen, light pen क्या करता है आपका, एक ये एक लाइट सेंसिटिव इनपुट डिवाइस है जो कि टेक्स्ट को सिलेक्ट करने में, पिक्चर्स को ड्रॉ करने में या फिर interact with user interface elements on computer screen और मॉनिटर उसमें काम आता है। That is your light pen. All right, तो I hope I have discussed each and every input device with you. So this these are your input devices. You have to take screenshot of this, and till then take care, keep studying and bye bye. मैं फिर से रिमाइंड करा दूं कि मैंने इसमें सिर्फ बेसिक आपको कराया है, क्योंकि अगर मैं हर एक चीज़ को स्कैनर्स को एक्सप्लेन करने में आऊँगी तो बहुत ही बड़ा वीडियो बन जाएगा जो कि आप देखोगे भी नहीं। ठीक है, बट मैं क्या करूँगी, एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए आपको, उसके बाद स्कैनर्स के बारे में अलग से आपको एक वीडियो आएगी जो कि मैं ब-, बड़ी होगी, उसमें आपको स्कैनर्स के बारे में, प्रिंटर्स के बारे में अच्छे से बताया जाएगा। ऑल राइट, सो पढ़, पढ़ते रहिए एंड अच्छे से तैयारी कीजिए अपने पेपर्स की। Bye bye.